हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, स्वागत है सबका। आज दोस्तों जेके पेपर्स के बारे में बात करने वाले हैं। छोटे पैकेट में बहुत बड़ा धमाका है दोस्तों ये स्टॉक, और फिलहाल ये स्टॉक इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे काफी सस्ते प्राइस पे अवेलेबल है। ये स्टॉक काफी लोगों ने लेकर के रखा हुआ है। जब ये स्टॉक कुछ 50-55 के रेट पर मिल रहा था, क्योंकि एक अच्छी कंपनी जब सस्ते प्राइस पर मिल जाती है दोस्तों तो उसे बिल्कुल खरीद लेना चाहिए, और मैं बिल्कुल इसके पक्ष में हूँ। हाल ही के कंपनी स्मॉल कैप में आती है और मैं स्मॉल कैप स्टॉक ज्यादा रेफर भी नहीं करता हूँ और प्रेफर भी नहीं करता हूँ, बट फिर भी जेके पेपर्स के बारे में आज बात करने वाला हूँ। काफी कुछ चीजें आपके साथ शेयर करूंगा, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। और जिनके पोर्टफोलियो में जेके पेपर्स है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया चॉइस है, तो एक बार आप भी कंपनी एनालिसिस देख लीजिएगा और भी सारी चीजें हम लोग बात करने वाले हैं। और स्टॉक के बारे में आज का ट्रेड क्या है, मार्केट एनालिसिस और साथ में चार्ट एनालिसिस भी, जो आपको मंडे को काफी बढ़िया हेल्प कर सकता है। ठीक है दोस्तों, पहले शुरुआत करते हैं कंपनी के अंडरस्टैंडिंग से। कंपनी समझ लेते हैं क्या करती है। जेके पेपर्स पेपर बनाने वाली कंपनी है दोस्तों उन्नीस सौ बासठ की। ये इन्होंने जो है वो काफी बढ़िया बिजनेस शुरू भी किया और हाल ही में इन्होंने जो है वो शिरपुर पेपर मिल जो है तेलंगाना की, उसे जो है वो एक्वायर कर लिया है और इसे एक्विजिशन के साथ इनका प्रोडक्शन कैपेसिटी 6 लाख टीपीए हो चुका है और एक अच्छा खासा पायनियर ब्रांडेड पेपर का नाम बन चुका है। इंडिया के बहुत बड़े पेपर मैन्युफैक्चरर है और ये लोग एक्सपोर्टर भी काफी बढ़िया करते हैं। 60 कंट्रीज को कवर करके रखा हुआ है, जिसमें USA, Middle East, South East Asia, SAARC जो कंट्रीज आती है, एशियन कंट्रीज आती हैं, तो काफी बढ़िया फैला हुआ बिजनेस है इनका। हम देखेंगे तो दो सौ उनतीस ट्रेड पार्टनर्स हैं, अठारह डेपोट है, चार रीजनल मार्केटिंग ऑफिस है और चार हजार डीलर्स है कंपनी के। चार प्रीमियम क्वालिटी के पेपर बनाती है दोस्तों। ऑफिस पेपर्स जो हम लोग रेगुलर यूज करते हैं, packaging board, printing and writing papers और स्पेशलिटी पेपर्स बनाते हैं। अब पेपर बनाते हैं दोस्तों तो पेड़ कटेंगे, ये सबसे बड़ी बात है। तो इन्होंने क्या किया हुआ, यहाँ पर दो सौ किलोमीटर का एरिया जो है, यहाँ पर जयकरपुर आ, कोई रायगंडा डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा में, वहां पर दो सौ किलोमीटर का एरिया इन्होंने ग्रीन कवर करके रखा हुआ है। साथ में गुजरात में भी है, लगभग एक हजार, एक लाख साठ हजार हेक्टर पे इन्होंने पेड़ लगाए हुए हैं, ताकि जो भी नुकसान या यहाँ से हो रहा है वो रिकवर हो जाए और आने वाले जनरेशन को कोई नुकसान ना हो सके। तो बहुत ही बढ़िया काम सोशल कॉज के अंडर भी ये लोग कर रहे हैं। अभी मार्केट का हाल देखिए, दस लाख सत, लगभग सत्तर हजार स्टॉक की ट्रेडिंग हुई है, तीन लाख तिरपन हजार की डिलीवरी उठाई गई, थर्टी थ्री परसेंट की डिलीवरी है।
काफी बढ़िया डिलीवरी कहूँगा ऐसे सिचुएशन में जब स्टॉक अगर आपको दिन में गिरता हुआ दिखाई दे तो ज्यादातर बाइंग नहीं होती है, बट स्टॉक में थर्टी परसेंट का बाइंग हो चुका है और ये डिलीवरी बाइंग है, ये बहुत अच्छी बात है। और ये स्टॉक आपको अगर मंडे को रिवर्सल दिखाता है तो इसमें डिलीवरी आपको ज्यादा दिखाई देगी, क्योंकि स्टॉक का मूवमेंट कुछ ऐसा बना हुआ है, ये अपने रेसिस्टेंस के पास है, ब्रेकआउट के पास है, और अगर ये स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट दिखा देता है ना तो दोस्तों तो बहुत बढ़िया लेवल ये अचीव करने वाला है। अब क्या लेवल से वो डेफिनेटली आपको चार्ट पे बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों, टिकर टेप पे अगर जाते हैं तो इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे स्टॉक है, जो वॉरेन बफेट हमेशा रिकमेंड करते हैं। एफडी से बेटर रिटर्न देता है, डिविडेंड अच्छा देता है, एंट्री पॉइंट काफी अच्छा, कोई फ्लैग भी नहीं है। पेपर प्रोडक्ट से बिलोंग करता है, स्मॉल कैप ढाई हजार करोड़ की कंपनी है, रिस्क भी ज्यादा नहीं है, टू ट्वेंटी का रिस्क है। सेक्टर पी देखिए माइनस नाइनटी का है, तो स्टॉक पी कहीं ना कहीं छह का दिखाई देता है। रिटर्न्स की बात देखिएगा दोस्तों, रिटर्न्स की एक दिन का रिटर्न डेढ़ परसेंट है, एक वीक का रिटर्न दस परसेंट है, एक महीने का रिटर्न आपको इसने दिया हुआ है बाईस परसेंट से भी ज्यादा, और एक साल का रिटर्न सत्तर परसेंट के आसपास है। काफी बढ़िया दिखाई देता है दोस्तों स्टॉक्स मुझे। अगर फाइनेंशियल भी हम इसे देखेंगे ना दोस्तों तो इंडस्ट्री तीन परसेंट से ग्रो कर रही है, स्टॉक जो है सात परसेंट से ग्रो कर रहा है, बारह परसेंट का मार्केट शेयर पंद्रह परसेंट का हो चुका है दोस्तों, काफी बढ़िया। और आगे जाकर के भी देखना चाहेंगे दोस्तों तो सेल्स ग्रोथ देखिए कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है दोस्तों। इस साल समझ सकते हैं कोरोना की वजह से उतना बिजनेस नहीं हो पाया, तो इसलिए माइनस सिक्स पॉइंट टू परसेंट है, लेकिन पांच साल से पांच परसेंट से ग्रो हो रहा है और पांच साल से सात परसेंट से ग्रो हो रहा है। प्रॉफिट की बात करें तो इस साल भी कंपनी ने साढ़े बारह परसेंट का प्रॉफिट किया हुआ है। तीन साल से रेगुलर कंपनी जो है वो लगभग पैंतालीस परसेंट का प्रॉफिट कर रही है और पांच साल में लगभग एक सौ नौ परसेंट के प्रॉफिट पर कंपनी ट्रेड हुई है। तो अब देखिए कितना बढ़िया बिजनेस हो रहा है। आरओई भी देखिएगा बाईस परसेंट का आरओई एक दिन एक साल में इक्कीस का सोलह का कम से कम आपको पांच साल में दिखाई देगा। भाई आरओसीई का अगर बात करेंगे यहाँ पर दोस्तों तो देखिएगा साढ़े सत्रह से लेकर के बाईस और तेईस छब्बीस, यानी कैपिटल एम्प्लॉयड और कैपिटल एम्प्लॉयड जो होता है एम्प्लॉय मतलब जो कंपनी का कैपिटल और कंपनी का कैपिटल विथ जो इक्विटी कैपिटल होता है वो दैट इज आरओसी. तो ये दोनों भी यहाँ पर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो डेफिनेटली पिछले पांच साल से काफी बढ़िया परफॉर्मेंस है। ठीक है, डेट टू इक्विटी कैप 0.59, डेट फ्री कंपनी है दोस्तों। बहुत बड़ी बात होती है डेट फ्री कंपनी होना। और अगर हम लोग इसी को चार्ट पर समझने की कोशिश भी करते हैं दोस्तों तो देखिएगा सिंपल चार लाइन लेकर के रखे हुए स्टॉक काफी नीचे गया। तो मैंने आपको कहा था कुछ पचास पचपन के आसपास शायद स्टॉक था, सिक्सटी के आसपास स्टॉक था। तो यहाँ पर जिन्होंने बाय किए, जिनको रेगुलर जो बायर हैं ऐसे स्टॉक्स के, उनको पता रहता है कि क्या करना है, कब करना है।
आज देखिएगा रिजल्ट आने वाला था तो शायद रिजल्ट आज डिक्लेयर नहीं हुए, उसकी वजह से थोड़ा नर्वसनेस दिखाई दिया, डाउन हो गया स्टॉक यहाँ पर थोड़ा। प्राइस देखिएगा, प्राइस मूवमेंट चेंज हो चुका है। यहाँ पर हम लोग ने देखा था कि प्राइस 38 से बढ़कर के लगभग 60-70 के आसपास चला गया था और आज थोड़ा सा सेल के बाद में स्टॉक 60 के आसपास आ गया है। अभी भी स्टॉक बुलिश है, एमएसीडी लाइन अभी भी सिग्नल लाइन के ऊपर ट्रेड हो रही है। वॉल्यूम काफी बड़ा दिखाई दिया था कल एक लगभग 96 का, और यहाँ पर देखिए उसके बाद में सबसे बड़ा वॉल्यूम हमें देखने को मिला था जनवरी को, यानी तीन महीने बाद इतना बड़ा वॉल्यूम दिखा था कल। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देखिए दोस्तों येलो लाइन की हुई है मैंने। यहाँ पर क्या है ना, सबसे बड़ी बात है बहुत बड़ा रेसिस्टेंस लगा हुआ है। यहाँ पर अगर स्टॉक होल्ड करता है तो हमें भी होल्ड करना है, स्टॉक वही है। यहाँ से अगर ब्रेकआउट स्टेबल दिखा देते हैं, हमने देखिए ब्रेकआउट किया, ऊपर गया, नीचे आया, यहीं पर रुक गया। आज फिर से गैप अप हुआ, वापस से नीचे आ गया। अगर ये स्टॉक एक सौ तिरपन के ऊपर रुक जाता है या चला जाता है ना दोस्तों, तो बहुत बड़ा लेवल दे देगा। पहला लेवल होगा 170 का और दूसरा लेवल हो सकता है 190 का दोस्तों। काफी बढ़िया स्टॉक मैं बिल्कुल आपको रेकमेंड करूंगा ये स्टॉक 150 के आसपास खरीद लीजिएगा। और यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाएंगे दोस्तों 140 का, 10 रुपए का रिस्क है दोस्तों, लेकिन रिवॉर्ड की बात करेंगे ना तो लगभग आपको 180 तक का रिटर्न दे सकते हैं, यानी 10 रुपए के रिस्क पे आपको 30 रुपए का रिटर्न मिल रहा है। That is one is to three का रेशियो दे रहा हूं दोस्तों। काफी बढ़िया स्टॉक है, तो सोचिएगा जरूर इस स्टॉक के बारे में। बजट में है, जो छोटे-छोटे स्टॉक ढूंढते रहते हैं उनके बजट में स्टॉक है, रिटर्न भी काफी बढ़िया देखने को मिल सकता है दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है। चैनल का नाम है दोस्तों Infobear, Subscribe जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.